नमस्कार। प्रिय दर्शकों, आज का ये कार्यक्रम मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है, क्योंकि आप सभी लोगों ने भली भांति अनुभूति की है कि 30 अक्टूबर 2023 को जब राहु महाराज मीन राशि में प्रवेश किए हैं, तब से लेकर अभी तक आप लगातार देखते आ रहे हैं कि कर्म क्षेत्र में जो आप एक्सपेक्टेशन रखते हैं, जो आप डिजर्व करते हैं, वो स्थितियां आपके पक्ष में नहीं आ पा रही है। व्यापार कर रहे हैं तो व्यापार में कुछ ना कुछ समस्या यहां पर बैठकर राहु महाराज क्रिएट करते आ रहे हैं। जॉब कर रहे हैं तो जॉब में प्रमोशन ड्यू चल रहे हैं, बॉस कलीग लेग पुलिंग कर रहे हैं, एप्रिसिएशंस की स्थिति जो मिलकर आनी चाहिए वो आपके पास नहीं आ पा रही है। जॉब में अज्ञात भय बना हुआ है कि कहीं मेरी जॉब तो नहीं चली जाएगी, कहीं इस कंपनी से मुझे बाहर तो नहीं कर दिया जाएगा। इस प्रकार की स्थिति का योग 30 अक्टूबर से राहु महाराज जैसे ही आपके कर्म भाव में आए हैं, यहां से इनकी स्थिति एक्टिवेट हो गई है। वहीं दूसरी तरफ इनकी पंचम दृष्टि धन का जो फ्लो पिछले समय में आपके लिए 30 अक्टूबर से पहले बना हुआ था, तो आप देख पा रहे हैं धन से संबंधित कार्य रुक रहे हैं। धन का जो फ्लो आपके लिए बनकर आना चाहिए वो आपके पक्ष में नहीं बनकर आ पा रहा है। कुटुंब परिवार का सहयोग आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा। वाणी के चलते आपके बनते बनते कार्य बिगड़ रहे हैं, जबकि मिथुन राशि वाले जातकों को वाणी का धनी कहा जाता है, किंतु उसके पश्चात भी आप नोटिस कर रहे होंगे कि आप सामने वाले को कह क्या रहे हैं, सामने वाला समझ क्या रहा है, उसके आउटपुट कुछ और ही निकल कर आ रहे हैं। सप्तम दृष्टि से ये आपके भौतिक सुखों को प्रभावित कर रहे हैं। बहुत से लोगों के पास भौतिक सुख होते हुए भी उनका आनंद नहीं आ पा रहा है, तो कई लोगों के भौतिक सुख निरंतर कमजोर हो रहे हैं। जनता के अंदर जो आपको सपोर्ट बनकर आना चाहिए वो पक्षकारी स्वरूप को नहीं दर्शा पा रहा। पेरेंटल प्रॉपर्टी से रिलेटेड विवादास्पद स्थितियां देखने को मिल रही हैं, तो वहीं कोई प्रॉपर्टी खरीदना बेचना चाह रहे हैं उसमें भी आपको प्रॉब्लम का फेस करना पड़ रहा है। साथ में ही कोई कर्ज की स्थिति, 30 अक्टूबर के बाद कोई कर्ज लोन एकदम से आपके ऊपर बढ़ गया। स्वास्थ्य रूपी योग में छोटा छोटा कुछ ना कुछ चलता जा रहा है। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं वो टेस्ट लिख देता है, टेस्ट में कुछ निकल नहीं रहा, किंतु फिर भी बार बार आपके हॉस्पिटलाइज खर्चे देखने को मिल रहे हैं। 30 अक्टूबर के बाद यदि ये गतिविधियां आपको देखने को मिली है, कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखकर बताइएगा। किंतु अब एक बेहद सुंदर अवस्था का योग जो राहु महाराज कल तक आपको परेशान कर रहे थे, वही राहु अब मजबूर हो गए हैं आपके लिए शुभत्व फल देने के लिए। उसका कारण क्या है कि राहु महाराज का अब शनि के नक्षत्र में प्रवेश हो रहा है।
शनि के नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद के अंदर इनका प्रवेश हो रहा है और छोटी अवधि के लिए नहीं, पूरे आठ महीने, अर्थात कब तक तो 15 मार्च 2025 तक राहु महाराज शनि के नक्षत्र में रहेंगे। और ये शनि के छाया प्रतीत हैं, या फिर अगर आप आज की भाषा में कहें तो ये शनि के एजेंट हैं। और शनि के नक्षत्र में आने के पश्चात राहु बाध्य हो जाते हैं आपको शुभ फल देने के लिए। और इसी प्रकार की गणना आपके लिए निर्मित हो चुकी है और 15 मार्च 2025 तक जिन गतिविधियों को मैंने बताया उनके सामने नकारात्मक दृष्टिकोण को हटाकर सकारात्मक दृष्टिकोण आपके लिए क्रिएट करने की बाध्यता राहु महाराज अपने हाथ में ले रहे हैं। क्या-क्या लाभ देखने को मिलेंगे? तो पहली स्थिति में आपको कर्म क्षेत्र में जो स्ट्रेस बना हुआ था, आप व्यापार कर रहे हैं, बार-बार आपकी डील आपको लग रहा है कि अब होने ही वाली है, फिर उसमें कुछ ना कुछ ऑब्स्टेकल आ जा रहा है। पेमेंट का जो फ्लो बनकर आना चाहिए वो नहीं बनकर आ पा रहा है, जो बड़े ऑर्डर हैं वो नहीं आ पा रहे हैं, बड़े ऑर्डर आ रहे हैं तो आपका जो साथ में काम करते हैं कंपनी में या ऑफिस में या दुकान में, वो स्थिर नहीं रह पा रहे हैं। उस स्थिति से आपको निजात मिलने जा रही है। वहीं जॉब कर रहे हैं, जॉब में जो स्ट्रेस बना हुआ था, बॉस कलीग लेग पुलिंग कर रहे थे, एप्रिसिएशंस की स्थिति में कमजोरी देखने को मिल रही थी, प्रमोशन का वादा आपसे किया जा रहा था, मिल किसी और को रहा था, इस स्थिति से आप बाहर निकलने जा रहे हैं। धन का जो फ्लो आपका डगमगा गया था, धन के चलते आपके बनते बनते कार्यों में रुकावटें आ रही थी, प्लानिंग आपके हाथ में है किंतु धन का ना होना, इस कारण से आप पीछे रुके हुए थे, वो अब धीरे धीरे आप अपने पक्ष में आता हुआ देख पाओगे। कुटुंब परिवार में जो यशमान प्रतिष्ठा 30 अक्टूबर से पहले की गतिविधि में आपके लिए बनी हुई थी, जहां लोग आपकी चर्चा किया करते थे और 30 अक्टूबर के बाद से वही लोग आपको इग्नोर कर रहे थे, अब आप देखिएगा पुनः से वो लोग आपके इर्द गिर्द घूमते हुए दिखाई देंगे। आपका वाणी का व्यक्तित्व और वर्चस्व पुनः से कायम होने जा रहा है, जो कि मिथुन राशि वाले जातकों का सबसे बड़ा एक शक्तिशाली योग है। पिछले समय में जो लोग आपकी वाणी को इग्नोर कर रहे थे, आपकी बातों को इग्नोर कर रहे थे, अब वो पुनः से आपके लिए सुनना प्रारंभ करेंगे। जनता में आपको यशमान प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। पेरेंटल प्रॉपर्टी से रिलेटेड यदि कोई विवादास्पद स्थिति देखने को मिल रही है, उससे निजात मिलेगी। कोई भूमि, भवन, वाहन खरीदना या बेचना चाह रहे थे किंतु किसी ना किसी कारणवश उसमें रुकावटें देखने को मिल रही थी, वो भी अब आपके पक्ष में आती हुई दिखाई देंगी। माता का स्वास्थ्य पुष्ट रहेगा। माता से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड कोई इशू देखने को मिल रहा था वो समाप्त होगा। साथ ही नवम दृष्टि में नकारात्मक दृष्टिकोण की अवस्था को हटाते हुए यहाँ पर राहु महाराज आपको स्वास्थ्य रूपी योग में कोई परेशानी देखने को मिल रही है वो समाप्त होगी। कोई कर्ज लोन आपके ऊपर बना हुआ है और उस कारण से आपके मन में तनाव बना हुआ है कि कैसे इससे बाहर निकला जाए, अभी तक रास्ते नहीं दिखाई दे रहे थे, किंतु अब देखेंगे आने वाले 8 महीनों में आपके सामने एक स्पष्टीकरण के अंदर एक पर पारदर्शी ट्रैक दिखाई देगा कि कैसे इस अवस्था से बाहर निकलकर इस कर्ज से मैं मुक्त हो सकता हूं। बॉस कलीग लेग पुलिंग कर रहे थे वो आपके समाप्त होंगे। कोई कोर्ट कचहरी मुकदमा की स्थिति का योग चल रहा है उससे भी राहु महाराज का बंधन छूटने के पश्चात आपको सफलता के योग प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे। ये आने वाले 8 महीने बेहद सुंदर अवस्था में आपके लिए योग दर्शाते हैं। इस समय का सदुपयोग कीजिएगा, क्योंकि पिछले समय में तो आपने अपनी तरफ से एफर्ट्स डालने के पश्चात भी रिजल्ट नहीं बना पाए हैं, किंतु अब वो समय आ गया है जब आपकी तरफ से यदि 40-50% के एफर्ट्स भी लगे तो 50% की स्थिति में जो राहु महाराज एक कुंडली लगाकर बैठे थे उससे आपको निजात प्राप्त होगी और सफलता के द्वार आपके लिए खुलते हुए दिखाई देंगे। किंतु एक बात का ध्यान रखिएगा, ये कलयुग का राजा जरूर है किंतु ये छलिया भी है, और इस स्थिति के चलते जब कर्म भाव में बैठते हैं तो एक अवस्था का ध्यान आपको विशेष रूप से रखना चाहिए, और वो अवस्था है कि शॉर्टकट रास्तों पर आपको बिलीव नहीं करना चाहिए। रातों रात अमीर बन जाऊं, करोड़पति बन जाऊं, खरोड़पति बन जाऊं, ये झूठे सपने नहीं देखने चाहिए। आप लॉन्ग टर्म वाली कंडीशन में बनकर आओ, आपके लिए बहुत सुंदर अवस्था के योग में आपको लाभ देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक तरफ में शनि महाराज आपके लिए भाग्य स्थिति का योग दर्शा रहे हैं और ये न्याय प्रिय ग्रह हैं और ये इनकी तरह ही कार्य करेगा। शनि की तरह जब कार्य करेगा तो शनि न्याय प्रिय ग्रह है, कर्म फल प्रदाता ग्रह है। अपने कर्म के ऊपर पूर्णतया फोकस बनाकर रखो, निश्चित रूप से आपको बड़े लाभ बनकर आते हैं। साथ ही जो राहु महाराज उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में गए हैं तो ये सर्प योग की अवस्था में गए हैं। इस स्थिति के चलते आपको दो छोटे-छोटे उपाय करने चाहिए। पहली अवस्था में ओम रांग राहवे नमः, ये राम नहीं है, बहुत से लोग ओम राम राहवे नमः बोलते हैं, राम नहीं रांग, गैसे गाय वाला ग, रांग, ओम रांग राहवे नमः का जाप आप रोजाना शाम के समय में सूर्य अस्त होने के बाद और सोने से पहले आप कभी भी एक माला जरूर से कीजिए। दूसरी अवस्था के अंदर आपके लिए बहुत विशेष योग होता है कि भगवान शिव की आराधना करना, ये 8 महीने आपके लिए बेहद सुंदर स्वरूप में फल देते हुए पाए जाते हैं।
अगर घर में शिवजी हो, पारे के शिवजी, स्फटिक के या नर्मदेश्वर शिवलिंग आपके घर में है, रोजाना एक गिलास में थोड़ा सा कच्चा दूध लीजिए, उसमें थोड़ा सा शहद मिला दीजिए और भगवान शिव का अभिषेक कीजिए। अगर घर में शिवलिंग नहीं है और रोजाना आपके लिए संभव नहीं है तो मैं कहूंगा इन 8 महीनों में हर सोमवार एक गिलास में कच्चा दूध, थोड़ा सा 2-4 बूंद शहद मिलाकर आसपास में, घर के आसपास में कोई शिवलिंग हो, शिव मंदिर हो, वहां जाकर अभिषेक कीजिए और ओम रांग राहवे नमः का जाप करते हुए ही अभिषेक कीजिए। आप देखेंगे ये 8 महीने अर्थात 15 मार्च 2025 तक जो कार्यों में रुकावटें राहु महाराज क्रिएट कर रहे थे, उससे आपको निजात प्राप्त होती हुई अवश्य रूप से दिखाई देगी। यहाँ एक अवस्था को अपनी कुंडली में जरूर से चेक कर लीजिएगा। राहु महाराज लग्न से छठवें घर में, आठवें घर में, बारहवें घर में ना हो और कुंडली में नीच के ना हो। इन स्थितियों के अंदर यदि राहु नहीं है, ये राहु आपका पैर छोड़ने जा रहा है और निश्चित रूप से अब आपको सफलता के नए रास्ते, यही राहु महाराज जो कल तक परेशानी कर रहे थे, यही अब पैर को बंधन मुक्त अवस्था से मुक्त करते हुए आपके लिए नए अवसर निर्मित करते हुए पाए जाएंगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।